सो फाइनली गाइज काफी दिनों से हमने ये पार सलोड रखिया हुआ था तो आज ये आ चुका है तो चलिए इसे फटावट कोलते हैं और देखते इसके अंदर क्या है और आपको भी दिखाते हैं हमने एक बहुत इंटरस्टिंग और बड़ी चांदार और यूज़िफूल चीज मंगवाई थी अब देखते हैं इसके अंदर क्या निकलता है क्या वही होगी तो चलिए फटावट से इसे खोल के देखते हैं तब तक आप वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाईए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो गाइज यह देख सकते हैं यह पाउच निकला है इसके अंदर और देख सकते हैं इसके अंदर कुछ भी नहीं है तो इसे रखते हैं साइड में तो गाइज यह है हमारे काम की चीज यह आप देख सकते हैं यह है फोल्ड इसकोप इंस्ट्रूमेंट तो गाइज यह एक माइकरThoseकोप की तरह काम करता है तो दोस्तों जो माइक्रोसकोप होता आ है वह बहुत कोस्पली होता है वह बहुत भाहइंगाता है तो इसे ध्यान में रखते हुए हमारे एक इंडियन स परकाश ने यह फोल्ड सको यानी पेपर इंवेंट किया है तो गाइस चलिए फटा फटासे खोलते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या-k стенigलता है तो गाइस यह देख सकते हैं कि इसके अंदर खूब सारे इंस्ट्रूमेंटों and पता निक क्या है गाइस यह पेपर से बना हुआ है पूरा तो गाइज यह है इसका जो में लैंस बोल सकते हैं वो लैंस है यह तो देखिए यह इसे क्लीन करने का है कुछ और यह पताने क्या है तो एक-एक चीज को हम बारी-बारी से देखते हैं इसमें शायद कुछ इंस्ट्रक्शन है तो गाइज यह देख सकते हैं यह बनेगा कुछ ऐसे तो गाइज यह काफी बड़ा है यह आप देख सकते हैं यह पीछे से भी कुछ ऐसा है यह देख सकते हैं आप तो फटा-फट से इसे असेंबल करते हैं और आपको दिखाते हैं गाइज यह है हमारी में चीज जो हमें चाहिए थी ग्याइज फटा फट से इसे असेम्बल करते हैं एक-एक पेपर को लगा के इसे असेम्बल करते हैं तब तक आप वीडियो को लाइक कीजिए चैनल उपर सब्सक्राइब करके वेल आइकशन दभाई या एसी ओर दार वीडियो देखने के लिए तो चलिए इसे असेंबल करते हैं सो गाइस दो ढ़ाई गंटे के काफी कड़ी मेनत के बाद यह हमने असेंबल कर लिया है इसे तो गाइस यह आप देख सकते हैं कुछ ऐसा दिखता है यह तो गाइस यह है बोले तो एक सस्ता माइक्रोस्कोप जिसे फोल्ड स्कोप नाम दिया है गाईज यह इसे हमारे एक इंडियन साइंटिस्ट है जो डॉक्टर मनू प्रकाश है उन्होंने इसे इन्वेंट किया है तो गाईज आज के लिए बस इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और इसके और भी वीडियो देखने के लिए इसके और भी कुछ इन्वेंशन्स देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर से दबाए तो गाइस हम मिलते हैं आपसे किसी नई वीडियो में इसी के टोपिक के साथ तब तर के लिए जै हिंद जै भारत